नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल आवस्दी एंड हेल्थ में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस विडिम हम आपसे बात करेंगे अंजीर खाने से होने वाले फायदे के बारे में दोस्तों अंजीर जो है बहुत ही लापकारी होता है इसके फल को खाने से बहुत सारे बिमारिया दूर होती है, सरीर जो है स्वास्ता और तागतवर बना होता है, क्योंकि दोस्तो इसमें बहुत अधिक मात्रा में पोशड़ तब मौजूद होते है, जो कि हमारे सरीर के लिए बहुत ही फायदिमन होते हैं आज की इस वीडियों में हम बात करेंगे अंजीर को खाने से हमें किन-किन बिमारियों में लाब होगा अगर दोस्तों आप रोजाना सुबा खाली पेट 2-3 अंजीर का सेवन करें या फिर आप अंजीर का सेवन दूद के साथ करें तो आप बहुत सी बिमारियों से बची रहेगे आपका जो है सरीर स्वस्ता और तागात वर बना रहेगा दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे अंजीर में कौन-कौन से पुशर्ट तत्व मजूद होते हैं जो कि हमारे सरीर के लिए फायदे मन्द होते है नमबर एक अंजीर का सेवन करने से कबज की समस्या दूर हो जाती है और पाचन तन्त्र अच्छी तरह से काम करने लगता है आप दो से तीर अंजीर को रात में भ्यगो कर शुबब खाली पेट शुटत दूर मिल जाएगा आपका भोजन अच्छे से पचेएगा नमबर दो अंजीर में प्यक्टू नामक घुलन सील फाइबर होता है जो रक्त से खराब कुलेस्टाल के अस्तर को कम कर सकता है साथ ही अंजीर का फाइबर गुड़ पाचन तंत्र से भी अतरिक्त कुलेस्टाल को साप कर सकता है नमबर तीन, सरीर में आरन की कमी होने पर एनिमिया होता है अगर समय रहते हैं इसका इलाज न किये जाए तो यह बिमारी घातक साबित हो सकती है सुखी अंजीर को आरन का प्रमुक सुरुत माना जाता है इसके सेवन से आपके सरीर में हिमोगलोबिन का अस्तर बढ़ेगा और आपको एनिमिया जी समस्या से छुटकारा मिलेगा नमबर चार, स्वास्त के लिए अंजीर का महद तो क्या है इसका अंदाजा इसी बात से लगता है किया कैंसर जैसे घातक बिमारी को भी दूर रखने में सच्छम है अंजीर का फल, पेट और ब्रिष्ट कैंसर को पनबने से रोकने में मदद कर सकता है नमबर पांच, अंजीर को कैलसियम, पोड़ेशियम और मेगनेसियम का मुख सुरुत माना गया है शरीर की हडियों को मजूद करने के लिए ये सभी गुड़ जरूरी होते है अंजीर के गुड़काई तत्व हडियों पर प्रभावित तरीके से काम करते हैं जिससे उनके तूटने की आसंख्या कापी हद तक कम हो जाते हैं और हडिया जो हैं मजबूत बनी रहती है नमबर च्छ अंजीर में अधिक मातरा में पोटेसियम होता है जो मुत्र द्वार द्वारा सरीर से बाहर निकालने वाले तत्व को नियंदित करता है या केल्सियम के पतन को रोकता है और विसाक्त पदार्थों को सरीर से बहान निकालता है नमबर साथ, सुबह खाली पेट 3-4 अंजीर को गुनगुने पानी के साथ खाने से बाबा सीर से छुटकारा मिलेगा आपको अगर बाबा सीर जैसे समस्या हो तो आप इसे सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ जरूर सेवन करें आपको बहुत जल्द लाब मिलेगा नमबर आठ, मदमे मतलब डाफटेज बालों के लिए अंजीर फाइबर का अच्छा सुरोत है इसमें हलकी मिठास भी होती है जिससे ये आपकी मिठास खाने की अतितिवर इच्छा को कम करता है अंजीर का कितना सेवन करना है इसे आप अपने डाक्टर के सला के बाद ही अंजीर का सेवन करें नंबर 9 अगर आप जिम करते हैं तो आपको अंजीर का सेवन करना चाहिए क्योंकि अंजीर का सेवन करने से आपका मसल्स बनेगा इसमें बहुत ही अधिक मात्रा में पोशर तत्तों मौझूद होता है जो आपके मसल्स को अच्छा बनाता है अगर दूस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को सेयर करें लाइक करें कमेंट करें और बिल आइकान को जब दबा दें